हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Sudhir Tutorials में। दोस्तों मैं ओम शुक्ला आज आप सभी के लिए संस्कृत का एक बहुत विशेष टॉपिक जो कि संस्कृत में संख्याएं हैं लेके आया हूं। यहां से क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आता है, चाहे वो यूपी टेट का एग्जाम हो आपका, या सी टेट हो, या सुपर टेट का एग्जाम हो, यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनते हैं। तो आज हम लोग सीखेंगे संस्कृत की संख्याओं के नाम के उच्चारण कैसे करते हैं और इनको कैसे लिखा जाता है। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो सबसे बड़ी बात जो है, इसको ध्यान देने में सबसे पहली बात है, जो एक से लेके चार तक संख्याएं होती हैं ये तीनों लिंगों में चलती हैं, यानी कि पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग, इनका रूप जो है ये तीनों लिंगों में चलता है। बाकी पाँच से लेके जितनी संख्याएं होती है वो सब पुल्लिंग में चलते हैं। ठीक, तो जैसे देखते हैं, एक को पुल्लिंग में एका बोलते हैं और स्त्रीलिंग में एका बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एका। इसी तरह से नपुंसक में एकम बोलेंगे। द्वि को क्या बोलेंगे, यानी कि द्वौ पुल्लिंग होगा, द्वय स्त्रीलिंग और द्वय इसका नपुंसक लिंग भी होता है। इसी तरह से तीन को त्रयः बोलते हैं पुल्लिंग में, त्रिस बोलते हैं स्त्रीलिंग में और त्रीणि बोलते हैं नपुंसक लिंग में। चार को क्या बोलेंगे पुल्लिंग में, तो चत्वारः, और स्त्रीलिंग में चत्रस, और नपुंसक लिंग में क्या बोलते हैं, चत्वारि बोलते हैं। ठीक, अब आगे बात करते हैं। देखिए जो आगे पाँच से लेके और संख्याएं हैं वो सब एक ही पुल्लिंग में चलेंगी। ठीक, जैसे देखिए पाँच को पंच बोलते हैं, सात छः को सट बोलते हैं या षड कहते हैं, सात को सप्त। लिखा कैसे गया इसको भी आप ध्यान देंगे, क्योंकि एग्जाम में आपके विकल्प में ऐसे ही लिखा मिलेगा। आठ को क्या बोलेंगे तो अष्ट बोलेंगे, नौ को नौ या नवन बोलते हैं, दस को दसन या दस बोलते हैं, ग्यारह को एकादश, बारह को द्वादश, तेरह को त्रयोदश बोलते हैं, चौदह को चतुर्दश, पंद्रह को पंचदश और सोलह को षोडश या षट दस बोलते हैं। ठीक, षट यानी कि छः और दस, छः दस सोलह होता है, तो षड षट दस या फिर षोडश दोनों आपको मिल सकता है। आगे सप्तदश, फिर इसी तरह से अट्ठारह को अष्टादश बोलते हैं। अष्टादश आपने सुना होगा, अष्टादश पुराणे सुव्यास वचनम द्वयम। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि अट्ठारह पुराण यानी कि अष्टादश, अष्टादश पुराण, अट्ठारह पुराण में। ठीक, इसी तरह से आगे देखेंगे नौ दस, नौ दस मतलब उन्नीस हो गया या एकोनविंशति या फिर उनविंशति, ये होता है उन्नीस का। फिर विंशति बोलेंगे बीस को, इक्कीस को क्या बोलेंगे संस्कृत में, तो एक विंशति। इसी तरह से बाईस को द्वाविंशति, तेईस को त्रिविंशति या त्रयाविंशति, चौबीस को चतुर्विंशति, पच्चीस को क्या बोलेंगे पंचविंशति, छब्बीस को षड्विंशति, छब्बीस को क्या बोलेंगे षड्विंशति बोलेंगे। फिर आगे सत्ताईस को सप्तविंशति, अट्ठाईस को अष्टविंशति, उनतीस को नवविंशति या एकोन त्रिंशति, यानी कि देखिए त्रिंशत होता है तीस का, तो एकोन त्रिंशत एक कम तीस यानी कि उनतीस।
इसी तरह से उनत्रिंशति उनतीस का होगा। आगे इकतीस, इकतीस को क्या बोलेंगे? एक त्रिंशति, एक त्रिंशत मतलब इकतीस। बत्तीस को द्वात्रिंशति यानी कि तीस दो बत्तीस। त्रयः त्रिंशति यानी कि तीस तीन तैंतीस। चतुस्त्रिंशति, चतुस चतुस्त्रिंशति यानी कि चौंतीस। इसी तरह से पैंतीस को पंचत्रिंशति, छत्तीस को षट् त्रिंशति, सैंतीस को सप्त त्रिंशति, अड़तीस को अष्टत्रिंशति और उनतालीस का क्या होगा? नौ त्रिंशत या एकोन चत्वारिंशत। चत्वारिंशत चालीस होता है तो एकोन चत्वारिंशत यानी कि एक कम चालीस तो क्या हो जाएगा? उनतालीस। इसी तरह से उन चत्वारिंशति, उनतालीस को उन चत्वारिंशत भी बोला जाता है, लिखा जाता है। चालीस का चत्वारिंशत ही होगा। अब फिर आगे इसी तरह से एक चत्वारिंशत, इकतालीस द्वाचत्वारिंशत, बयालीस त्रयश्चत्वारिंशत तो तिरालीस होगा आपका। फिर आगे चौवालीस को क्या बोलेंगे? तो चौवालीस को बोलेंगे चतुश्चत्वारिंशति, चतुश्च चत्वारिंशति। पैंतालीस को पंचचत्वारिंशति, पैंतालीस को क्या बोलते हैं? पंचचत्वारिंशति। छियालीस को षट् चत्वारिंशति, सैंतालीस को सप्त चत्वारिंशति, अड़तालीस को क्या बोलेंगे? तो अष्ट चत्वारिंशति। इसी तरह से आ जाइए उनचास पे, तो उनचास उन चत्वारिंशत बोल सकते हैं या पंचाशत पचास होता है तो एक कम कर लीजिए, एकोन पंचाशत या उन पंचाशत जो बोला जाता है वो उनचास को बोला जाता है। पचास का पंचाशत होता है। अब फिर आगे इसी में एक द्वा इसे जोड़ते जाएंगे, आगे बढ़ाते जाएंगे। एक पंचाशत इक्यावन हो जाएगा आपका, द्वा पंचाशत क्या हो जाएगा? बावन हो जाएगा, त्रिपंचाशत तिरपन होगा, चतुष्पंचाशत चौवन आपका होगा और आगे आ जाएगा आपका पचपन। तो पचपन के लिए आप क्या बोलेंगे? पंच पंचाशत। फिर छप्पन को षट पंचाशत, सत्तावन को सप्त पंचाशत, ये हो गया। आगे आइए अट्ठावन पे अष्ट पंचाशत, देखिए यहाँ पे लिखा गया है अष्ट पंचाशत, अट्ठावन को बोलेंगे। उनसठ का क्या हो जाएगा? नव, नव पंचाशत, तो नौ पंचाशत मतलब कितना हो गया? उनसठ। या फिर आप क्या सक, क्या सक, क्या कह सकते हैं? तो षष्टि होता है साठ का, तो एकोन षष्टि यानी कि एक कम, एक कम साठ, तो उनसठ होता है एक कम साठ, तो एकोन षष्टि या फिर उनषष्टि जो बोला जाता है ये आपका उनसठ को बोला जाता है। साठ को षष्टि बोलेंगे। फिर इकसठ पे आ जाइए तो एक षष्ठी, फिर बासठ को दुई षष्ठी या द्वाषष्टि बोलते हैं। तिरसठ को क्या बोलेंगे? त्रिषष्टि या त्रयषष्टि। इसी तरह से चौंसठ को चतुष्षष्टि, पैंसठ को पंचषष्टि, छाछठ को षटषष्टि, सड़सठ को सप्तषष्टि, अड़सठ को क्या बोलेंगे? अष्टषष्टि और उनहत्तर को क्या बोलेंगे? नौ षष्टि या एकोन सप्तति। सप्तति होगा सत्तर, तो सत्तर में एक कम एकोन सप्तति। यहाँ पे ध्यान देंगे सप्तति लिखा गया है, सत्तर का क्या होता है? सप्तति होता है।
अब देखिए फिर आगे इकहत्तर पे आ जाइए, एक सप्तति, फिर बहत्तर द्वासप्तति, तिहत्तर त्रिसप्तति, और चौहत्तर को चतुस्सप्तति, पचहत्तर को पंच सप्तति, छिहत्तर को षट सप्तति, सतहत्तर को सप्त सप्त सप्तति बोलेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे सप्त सप्तति। फिर अठहत्तर को क्या बोलेंगे? अष्ट सप्तति, फिर उन्यासी को नव सप्तति, ठीक, नव सप्तति, या फिर आशीति जो होता है, आशीति वो होता है अस्सी, तो एक कोण आशीति, एक कोण आशीति, ये क्या हो जाएगा? उन्यासी का होता है। फिर अस्सी आ जाइए आशीति, इक्यासी को क्या बोलेंगे? एकाशीति, फिर द्वाशीति, तिरासी को त्रिअशीति, ठीक, फिर चौरासी पे चतुर्शीति, पचासी को पंचाशीति, छियासी को षटशीति, इसी तरह से सत्तासी को क्या बोलेंगे? सप्तशीति। आगे आइए, अठासी को अष्टाशीति, और फिर नवासी आता है आपका नवाशीति, या इसको क्या बोल सकते हैं? एकोन नवति, नवति होता है नब्बे, तो एकोन नवति, या फिर उन नवति, ये भी नवासी को कह सकते हैं, नब्बे को नवति। अब फिर इसी तरह से एका द्वा जोड़ जोड़ते जाइए नवति में, तो एक नवति, इक्यानवे, द्वानवति, त्रिनवति, चतुर्नवति, पंचनवति, षडनवति, सप्तनवति, अष्टनवति, नवनवति आ जाइए। फिर शतम होता है सौ, तो एकोन शतम, एक कम सौ, तो क्या हो जाएगा? एकोन सत, एकोन शतम, तो निन्यानवे हो गया आपका। फिर उन शतम भी बोल सकते हैं इसको, उन मतलब होता है एक कम, तो शतम में उन जोड़ेंगे तो उन में एक कम, यानी कि उन जो होगा एक कम शतम में, तो निन्यानवे आपका। सौ का क्या कहेंगे? शतम, सौ को क्या बोलते हैं? शतम। अब देखिए कुछ विशेष, विशेष में आप देखेंगे जैसे एक हज़ार को क्या बोलते हैं, तो एक हज़ार को सहस्त्रम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सहस्त्रम, तो सहस्त्र हो जाएगा एक हज़ार। सहस्त्रबाहु का आपने नाम सुना होगा, सहस्त्रबाहु जिसकी हज़ार हो जाएगा, ठीक, तो सहस्त्र मतलब हज़ार हो गया। इसी तरह से दस हज़ार को क्या बोलेंगे? आयुतम। क्या बोलते हैं? आयुतम। आयुतम क्या होता है? दस हज़ार, या फिर दस सहस्त्रम इसको बोल सकते हैं, ठीक। अब एक लाख आ गया, तो एक लाख को क्या बोलेंगे? लक्ष्य बोलते हैं या लक्षम, जो भी लिखा हो, लक्ष्य लक्षम दोनों सही है आपका। इसी तरह से दस लाख को क्या बोलेंगे? तो उसको बोलेंगे प्रायुतम, प्रायुतम या प्रयुत, ठीक। दस लाख को प्रयुतम या प्रयुत या दस लक्षम भी कह सकते हैं। करोड़ का क्या होता है? तो करोड़ का कोटि होता है। क्या होता है? करोड़ का कोटि। फिर आगे दस करोड़ को क्या बोलेंगे? दस कोटि कह दीजिए या अर्बुदम। क्या कहते हैं? अर्बुदम। अर्बुदम मतलब दस करोड़। फिर अरब को अब्ज बोलते हैं। फिर आगे दस अरब को तो खर्ब बोलेंगे। दस अरब को क्या बोलेंगे? खर्ब बोलेंगे।
और अगर खरब हो तब तो निर्खरबम उसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं खरब को? तो निर्खरबम। अगर दस खरब हो तो महापदम उसको बोलेंगे। दस खरब को क्या बोलते हैं? महापदम। नील को क्या बोलेंगे? नीलम या शंडुकु। ठीक, इसी तरह से दस नील को क्या बोलेंगे? दस नीलम या जलधि। दस नील को क्या बोलेंगे? दस नीलम या जलधि। पदम को पदम या अंत्यम, अंत्य बोलेंगे। ठीक, पदम को पद्मम बोलेंगे या अंत्य बोलेंगे। इसी तरह से दस पदम को क्या बोलेंगे? दस पद्मम या मध्य बोलते हैं। दस पदम को क्या बोलते हैं? दस पद्मम या मध्य। फिर से एक बार इसको देख लेते हैं ध्यान से जरा। तो देखिए, सौ को शतम बोलेंगे, एक हजार को सहस्त्रम बोलेंगे, दस हजार को क्या बोलेंगे? अयुतम बोलेंगे या दस सहस्त्रम बोल सकते हैं। लाख यानी कि एक लाख को लक्षम बोलेंगे, और अगर दस लाख हो तब तो प्रयुतम या दस लक्षम इसको कह सकते हैं। करोड़ हो तो उसको कोटि बोलते हैं संस्कृत में। दस करोड़ को दस कोटि या अर्बुदम बोलेंगे। अरब हो अगर तो उसे अब्ज बोलते हैं संस्कृत में। अगर दस अरब की संख्या है तब खरब बोलेंगे। अगर खरब है, जैसे हम लोग पढ़ते हैं ना इतने खरब रुपए, तो अगर खरब है तो उसको निर्खरबम बोलते हैं। ठीक, अगर दस खरब हो तो उसको क्या बोलेंगे? महापदम। अगर नील है तो उसको नीलम या शंकु हो। ठीक, अगर दस नील है तब दस नीलम या जलध ही इसको कहेंगे। पदम को पद्मम या अंत्य बोलते हैं, और अगर दस पदम संख्या है तो उसको दस पदम पद्मम या मध्य बोलते हैं। तो ये हो गया आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने संस्कृत में संख्याओं को पढ़ा, और इसको बेहतरीन रूप से आप तैयार कर लीजिएगा। यहाँ से क्वेश्चन जरूर एग्जाम में आते हैं, और अगर आप इसको तैयार करते हैं तो ये आपके पक्के नंबर एकदम है, हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो यूपी टेट हो, चाहे सी टेट हो या सुपर टेट। तो यहाँ से क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। इसी तरह से अन्य वीडियो को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अधिक से अधिक लोगों में शेयर कीजिए। धन्यवाद।